क्या इलियाना और अजय के बीच बढ़ रही हैं नजदी किया क्या अजय है इलियाना के करियर को लेकर वेल कंसर्ण अजय ने किस फिल्म के लिए किया इलियाना का नाम रेकमेंड जी हाँ सही सुना आपने अजय आजकल दे रहे हैं इलियाना पर काफी ध्यान साथ ही वो रख रहे हैं उनके करियर का भी खास खयाल ऐसे में अजय ने इलियाना के लिए सॉफ्ट कॉनर देखते हुए दमाल सीक्विंस के लिए उनका नाम किया है रेकमेंड यहाँ हम आपको बता दें कि अपकमिंग फिल्म बादशाहों में इलियाना डिक्रूज आजय के साथ स्क्रीन शेयर करती हुई नजर आएंगी इस फिल्म में पहली बार इलियाना और आजय ने एक साथ किया है काम अब शायद इस फिल्म में काम करते हुए इन दोनों के बीच बन गई है काफी ग्रेड बॉंडिंग। तभी तो अजे कर रहे हैं फिल्म मेकर्स को इल्याना का नाम रेकमेंड। According to our sources, धमाल के सीक्वल के लिए अजे ने मेकर्स के सामने रखा था इल्याना का नाम, जिसके बाद ऐसा कहा जा रहा है कि अब इस पैर को धमाल सीक्वन्स के लिए कर लिया गया है कास्ट। धमाल सीक्वन्स के लिए फिल्म मेकर्स ने पहले ही किया था अजे को अप्रोच। और अब अजे के रेकमेंडेशन के बाद फिल्म मेकर्स भला कैसे नहीं करते फीमेल लीड के लिए इल्याना को कास्ट। वेल इसे देखकर तो ऐसा लगता है कि बादशाहों में एक साथ काम करते हुए अजे और इल्याना बन गए हैं एक दूसरे के काफी अच्छे दोस्त। लेकिन अजे का इल्याना के लिए इतना कंसर्न होना क्या उनके फैंज और बाकी लोगों को हो पाएगा इजिली डाइजेस्ट। फर अभिशेख सिंग, जूम मंबाईल